नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी काजी मध्यप्रदेश शतीस गड़ देख रहा है आप में हूँ आपके साथ कूमल गंगवार लोगसभा चुनाव में करारी हार पर पूर्व नेतब प्रतिपक्ष और कॉंग्रिस की विधायक अजे सिंग ने संगठन की काम पर सवाल उठाएं जिसके बाद प्रदेश में कॉंग्रिस की कारिश्यली को लेकर बीजेपी अब हमलावर हो गई है तो दूसरी तरफ मध्यप्रदेश में कॉंग्रिस के सूपड़ा साफ होने के बाद पहली बार पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ आज दिल्ली में सोनिया गांधी से मुलाकात करने पहुचे लोकसभाद चुनाओं में मध्यप्रदेश में इस बार कॉंग्रिस का सफाया हो गया है चिंदवाडा समेथ बीजेपी ने प्रदेश की सभी 29 सीचों पर जीत हासिल की है और अभार के बार कॉंग्रिस नेताओं में खुलकर रार सामने आ गई है कॉंग्रिस नेता अजयसिक राहुल ने गुरुवार को वरिष्ट नेता कबलनात और दिग्विजे सिंग के साथ-साथ प्रदेश अद्दक्ष जीतु पतवारी पर निशानत साथा पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजयसिंग ने प्रदेश पार्टी अध्यक्ष जीतु पतवारी के कारेकाल की उच्चेस्तरी समिक्षा की मांग करते हुए पूर्व सियम कबलनात और दिग्विजे सिंग पर भी निशानत साथा है जिसके बाद प्रदेश की राज़नीती चरम पर है बीजेपी की तरफ से पुरु मंत्री राम निवास रावत और बीजेपी प्रवक्ता हिटेश वाजपाई ने एमपी कॉंग्रस की कारेश अली पर हमला बोला चरम चौनाव मुझे अराया पर अच्छासन मुख्यमंति के कहने से चलता यहाप अच्छे से जानते हों तो वन हखारा का चौनाव फिर ट्रिकट चेंजन नहीं होने दिया वहा इनहों नहीं होने दिया तो मैं दो चौनाब विजरायक के राके Cynthia अड़ेना के नैता भर वह अब एक तरब बीज़पी के साथ कॉंग्रेस के अमाम नेता MP कॉंग्रेस के शिर्ष नित्रित पर सवाल खड़े कर रहे हैं तो दूसरी तरफ पूरों मुख्यमंत्री कमलनात लोग सभा चुनाव के नतीजों के बाल पहली बार सोन्या गांधी से मुलाकात करने के लिए दिल्ली पहुचे जहां मुलाकात से पहले कमलनात ने MP पर हार का कारण पैसे और प्रशासन का दुरुपयोग बताया MP में कॉंग्रस का सुपड़ा साफ होने के बाद अब पाची नेतिरत पर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं और ये सवाल BJP के साथ कॉंग्रस के कई नेता भी उठा रहे हैं इस बीच बड़ा सवाल यही कि क्या होगा MP कॉंग्रस का अगला कदम येरल पोग, जीमिर्या